Hello my dear students, UP board की परीक्षाओं से संबंधित महत्वपूर्ण खबर, बिग ब्रेकिंग न्यूज। जी हाँ, यूपी बोर्ड की परीक्षाएँ मध्य फरवरी से कराने की तैयारी। सीबीएसई की दसवीं और बारहवीं की सीबीएसई की दसवीं और बारहवीं बोर्ड की परीक्षा का कार्यक्रम जारी होने के बाद यूपी बोर्ड की हाई स्कूल व इंटरमीडिएट की परीक्षाओं को लेकर तैयारियाँ तेज हो गई हैं। आइए जानें पूरे पूरा समाचार। माध्यमिक शिक्षा विभाग मध्य फरवरी से परीक्षाएँ कराने की तैयारी कर रहा है। वहीं मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भी परीक्षाएँ समय से कराने के निर्देश दिए हैं, जिससे कि अप्रैल में नए शैक्षिक सत्र की शुरुआत हो सके। बोर्ड के अधिकारियों के अनुसार चालू सत्र की शुरुआत में शैक्षिक सत्र कैलेंडर में मार्च में परीक्षाएँ कराना प्रस्तावित है, लेकिन बीते दिनों शासन स्तर पर हुई बैठक में मध्य फरवरी यानी 15 या 16 तारीख तक परीक्षाएँ शुरू कराने का प्रस्ताव आया था। इसमें कहा गया था कि कार्यक्रम इस तरह तय किया जाए कि परीक्षाओं का समापन होली यानी 8 मार्च तक हो जाए। इससे पहले प्रयोगात्मक परीक्षाएँ 15 फरवरी तक शुरू कराने का प्रस्ताव है। ये परीक्षाएँ दो चरणों में 15 फरवरी तक करा ली जाएंगी। महानिदेशक स्कूल शिक्षा विजय किरण आनंद का कहना है कि बोर्ड परीक्षा कार्यक्रम के बारे में उच्च स्तर से निर्णय हो रहा है, वहां से कार्यक्रम तय होने के बाद कोई घोषणा होगी। होली से पहले परीक्षा संपन्न कराने पर जोर। बोर्ड इसकी तैयारी में भी है कि परीक्षाओं के बाद मूल्यांकन कार्य समय से करा लिया जाए ताकि नया शैक्षिक सत्र बहुत प्रभावित न हो। हालांकि परिणाम घोषणा अप्रैल में होने की संभावना है। परीक्षाओं को समय से कराने के लिए जिलेवार केंद्र निर्धारण की प्रक्रिया भी जल्द पूरी करने के निर्देश दिए गए हैं। अट्ठावन लाख से अधिक परीक्षार्थी। तो कुल मिलाकर मध्य फरवरी में परीक्षा होने की प्रबल संभावना है। आप अपने परीक्षा की तैयारी में मन लगाकर लगे रहें। सुखद परिणाम के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं।